हेलो गाइस चेश्त्री राम सास्त्री काल सारे आनू सबसे फ़हले सॉरी फार लेट क्योंकि लगभग दो दिन से या लास्ट से जो है आपको डिक्टेशन टेस्ट नहीं मिल पा रहे हैं क्योंकि मैं थोड़ा वीजी था सो आज मैं भी आपको डिक्टेशन टेस्ट दे रहा हूँ और कोसिस करूँगा कि साम के टाइम एक डिक्टेशन टेस्ट और लाँ और इस डिक्टेशन टेस्ट में बैसा ही बोला जाएगा जो आप तेज तारिक को बिल्कुल देने बाले हो सकता है उससे स्पीट थोड़ी कम ही रहे बलकि जादा नहीं होगी तो आप लोग इससे प्रक्टिस चरूर करें और मैं आपसे फिर वही कहूँगा कि आप लोग चैनल को सस्क्राइब कर लीजिए अगर अभी तक आपने नहीं किया है तो चैनल को सस्क्राइब कर लें और वीडियो को शेर करके इसको आगे बढ़ा दें तो बिना देरे क्योंगे स्टार्ट करते हैं काउंडाउन स्टार्ट थ्री टू वन Smartphones have completely changed the word of communication, comma, and impact of its introduction भ canvas on is visual in personal as well as professional life Smartphones come with multifunctional tools and various number of applications that provide countless benefits to companies both large and small it is the main reason behind the name Smartphones however, there is a group that believes that Smartphones are making foolish people full stop do you agree with the statement ? the biggest drawback to the use of Smartphones is the adverse impact on people's memory full stop today comma people tends to forget things due to excessive use of smartphones full stop previously comma people had no problem remembering phone numbers and other tasks to do comma however comma this is not the case now fully stop and stop writing so guys, dictation test 5 था लगवग इसको भी तीन साभे तीन मिनट के अंदर मैंने complete कर दिया है और लगवग इसमे 110 या 115 वर्ड हैं और जो वहां पर डिक्टेशन बोला जाएगा वो लगवग पांच इस नमबर तक गयन कर रहे हैं तो यूर गुड और इसका जो सल्यूशन है वह आप डिस्क्रप्शन बाक्स में मिलेगा आपको या तो फिर आपको कमेंट बाक्स में मिलेगा तो आप लोग वहां पर देख लेना एक बार फिर करना चाहूंगा गाईस चैनल को सब्सक्राइ जहन गुड बाई